कुरुशेत्र के कस्वा शाबाद में भारत्य किसानी यूनियन का परदर्शन लगातार जारी है किसान अपनी मांगो पर अड़े हुए हैं काफी दिनों से किसानों की सुरिज मुखी नहीं खरीद रही है सरकार यही नहीं किसानों की और भी कई समस्य हैं जो परशाशन वज सरकार नहीं सुन रही है इसलिए किसान सडक पर उतरे हैं और इतना ही नहीं कई किसान तो पानी की टंकी पर भी चड़ गए हैं जब तक मांगे मानी नहीं जाती तो टंकी से वे नहीं उतरेंगे भारते किसानी उनियन परदेश अद्यक्ष गुरुनाम सिंग चडूनी ने कहा कि तीन दिन के बाद भी किसानों की सूरज मुखी नहीं खरीदी और 31 तारिकों वैसे ही खरीद बंध हो जाएगी सब किसान कहा जाएंगे हम अपनी मांगो पर अडे हुए हैं अगर 31 तारिक से पहले किसानों की सूरज मुखी सरकार ने नहीं खरीदी तो हम आगे सब मिलकर एक रननीती बनाएंगे और सोचेंगे कि सरकार के खिलाफ क्या करना है करना है इतना आप मेरे बार है कि नेरा कि इसने समय भाविसुत मुझे संचवाट मेशार कशान कंव ml के तोली सिकाई प pół pon bar अर्थप्रकास TV के लिए कुरूशेतर सही कुलतार सिंग की रिपोर्ट ताज़ा प्डेट्स के लिए अर्थप्रकास TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें